कमाल है यार कोई बिल्कुल भी दिखनी रहा है रोड पर एक इंसान नहीं है तो लॉक्डाउन के कारण ऐसा लग रहा है कि सुसाइटी नहीं यह जॉम्बी लैंड बन चुगा है देख रहे हैं आप लोग कोई भी स्ट्रीट नीचे है इनी रोड के उपर में सब अपने घर ह में बैठे हुए हैं उधर भी देखिए आप लोग को कोई भी नहीं है कि सारे लोग अपने घरों में आराम से सोई हुए हैं और उपर से मोदी जी ने आज फिर से आके बुला है कि कि तीन महीं तक लोडाउन रहेगा तो और लोग सोच रहे हैं कि घर से निकले क्या फायद बिलकुल भी यह काहत भी बस दिखाए हैं तो आज मैं सोच रहा हूँ कि कोल्ड कॉफी बनाओं और क्यूंकि डूरिंग लॉक्डाउन बहार तो कोल्ड कॉफी मिलेगा नहीं और जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि साहे लोग अपने घर में कोई भी नहीं तो सेम ऐसे कोई इस शौप खुला ओब नहीं है तो कोल्ड कॉफी पिने का बहुत मन कर रहा था मुझे तो मैं भी कोफी पीलूँगा और सब लोग भी पिलाओंगा पापा को ममीक और भाई को और आप लोग को दिखा दूँगा कि कॉल्ड कॉफी कैसे बंता है तो फिर आप भी घर में लोगों को अगर घर में ट्राय करना चाहते हैं द्यूरिंग लॉगडान अगर मन कर रहा है कोल्ड कॉफी पीने का तो आप भी घर बना के पी सकते हैं तो मैंने थोज़ दरे पहले एक घंटा पहले आइस जमने के लिए रखा था तो देखता हूं कि जम गया है कि नहीं थोज़ दरे पहले मैंने भी घंटा पहले आइस क्यूब रखा था इसको जमाने के लिए क्योंकि कोल्ड कॉफी में आइस क्यूब के रिक्वार्मेंट होती जादा तो याइस जम किया है तो अब क्या है कि मेरे से तसारा नहीं हो पाएगा मतलब कैमरा में देता हूं भाई को अब करना यह है कि पहले है अब करना यह है कि पहले देखा नहीं आप डियरी मिल्क में आप आपको चाहिए होग hottest चो कि अधां क आधावे तो थोड़ा सा पहले मैंने यह देखिए क्रशकर लिया था यह रष कर लिखतयर फूर लेकिन इतने में होगा नहीं तो और नहीं कर आप लोग भी घर पर इजली बना सकते हैं इसे तो यह चॉकलेट है और इसमें इसको क्रश करेंगे इस साइड से तो देखिए मैंने कर लिया है छोड़े पीस कर लिये क्रश कर दिया इसको और यह मिल्क के ऊपर से रहेगा अब यह हो गया अब इसका करना यह है कि कटोड़ी में कॉफी डालना है इसको पूरा कॉफी को आप लोग घर में बनाई पीजे बहुत मज़ा आएगा कोल्ड कॉफी पीने का एक अपना ही मज़ा है यह देखिए तो यह मैंने कॉफी निकाल लिए अब कॉफी के अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे जादा नहीं जाँ डालना आप यह थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें कि यह पाई डालके उसके बाद इसको ऐसे मैश करेंगे इसको मिक्स कर दिए सबको अच्छे तरीके से सब घुल जाना चाहिए अब इसे जार भी डालेंगे यह देखिए सारा कॉफी डाल दिया है यह देखिए कि सारा कॉफी इसमें डल गया है अब इसके अंदर कि अब मैंने जो थोई तरे पहले आइस जम आया था वह आइस जम चुका है पूरा अच्छे तरगे से जवान नहीं है लेकिन तिल्वी देख लगता हूं आइस गल चुका है क्योंकि जा टाइम होके था गर्मी बहुत है तो पानी हो गया है चलो कोई अतनी पानी डालते हैं तो इसके अंदर देखिए पाइं डाल दिया मैंने तो देखिए इसमें जाग आ चुका है वह कितना अच्छा जाग है कि देखनें बहुत यम्मी लग रहा है कि अब यह हर्षी का सीर्म लेंगे और इसे ग्लास में लगाना है आपको ग्लास के चारो तरफ इसे ऐसे लगा लगाना है तो अब इसे अराम से ग्लास में डालते हैं देखिए अब इसके ऊपर से जो ग्रश किया और चॉक्लिक था इसे डाल लेंगे अब इसे लगाना है तो देखा आपने कितना मस्त बन चुका है पहले सब लोगों देता हूं मैं यह देखिए कॉल कॉफी वा क्या लग रहा देखिए और यह यह देते हैं भाई को और यह लेता हूं मैं तो अब बताइए शारे लोग कैसा लग रहा देखिए लोग बहुत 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 टेस्टी लग रहा है तो तो रही रोज ही रही बना के पिलाओंगे विल्कुल कुल तो शाहरों कहते हैं कि यह अच्चा अब बनाया है तो साहे लोग ऐसे कहते हैं कि मेरे हाथ का चाह बहुत बनता है तो वैसे जाए और पी के बहुत बजार रहा है तो क्या फाइदा है बहुत जानेगा लॉक्डण हो यादा हो अराम से टाय वहाँ ची अपने हाथ है पदा नहीं क्यों लोग इतना अपने घर अपने घर पे बनाओ घर बनाओ घर पे इंज्वाय करो कोई अगर लॉक्डण है या नहीं उसे मतलब नहीं है आपके बनाने के कॉफी तो पहले बनाए कुल्ड कॉफी पी के बहुत अच्छा लग रहा है बहुत टेस्टी है बहुत और आप लोग घर पर ट्राय कर सकते है दो प profल के ऐसा स्थ में आपना लोग त्रौ में अखर नमौ बहुत डहा है मैं तरह जो इंट दाले है बेंस है कोई करता नहीं पूर लोग को देखिए निभी अपने कर्द को देखिए इस वीडियो को देखिए अपने खर पे भी कोफी एसा बनाई इस कुछ श duct मत करीके और इस कोफी को बनाइए और सबके साथ मिलके शेयर करके कीजिए और ऐसा बस सोची कि बोल हो रहे हैं ऐसे कुछ फन करते हैं घर में कौफी बनाइए और कुकिंग करिए और इस लॉक्डाउन को आप से इंज्वाय करिए अपने फैमिली साथ में मज़े लेते हुए हैं कि न अब रोज कॉफी बनाओंगा मैं सब्सक्राइब कमाल का लग रहे हैं तो फिर बेसिकली यही था आज कोल्ड कॉफी का व्लॉग तो आप लोग घर में बनाइए और चिलाउट करिए घर के अंदर ही बाहर मत जाईए फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट जगास जगास व झाल